हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का धिराज क्लासिस के यूटूब चैनल पर और गाइस काफी समय से बच्चे डिमांड कर रहे थे कि सर मैट्स की स्रीज लेकर आईए मैट्स की क्लास हमको करा दीजे तो उसी कड़ी में चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और आज की क पेपर में ज्यादा पूछे जाएंगे क्योंकि आप जिन बच्चों से डील करने वाले हैं वह कौन से बच्चे हैं आपके प्राइमरी क्लास के बच्चे हैं क्लास वन टू फाइफ के बच्चे हैं लेकिन मैं आपको रिकमेंट करूंगा कि आप शिक्स टू एर्थ भी तो उसमें क्या है Indian Place Value System, International Place Value System, तो यह सारी चीजे आपके basic में आती हैं और यह चीजे आपको करके जाने हैं, आज के questions में आपको काफी हद तक में यही सारी चीजे समझाने वाला हूं, ठीके जी, चलिए, जल्दी से लेते हैं अपने first question को, क्या पूछ रहे हैं question में, My older brother is 6 years older than I am, जो मेरा बड़ा भाई है, वो मुझसे 6 वर्ष बड़ा है, and the sum of our ages is 30, how old is my older brother, मेरा जो बड़ा भाई है, उसकी आयू कितनी है, यह आपको बतानी है, अब देखे, यह question primary में भी हम लोग पूछते हैं, आप चाहें तो इसे equation method से solve करेंगे, तो आपके लिए यह upper class का question हो जाएगा, लेकिन अगर आप इसे direct solve करना चाहें, मैं आपको recommend करूँगा कि आप इसे option से ही solve कर लीजे, कैसे कर सकते हैं इसको, मेरा बड़ा भाई मुझसे 6 साल बड़ा है, तो बताए मेरी I.U. कितनी होगी, मानलो मैं मानता हूँ कि यह वाला option सही है, तो इसमें से 6 साल कम कर दो, 22 में से 6 गई कितने बचे, 16, मैं मानता हूँ कि यह वाला साही है, इसमें से 6 कम करेंगे, तो कितना बचेगा, 29, इसमें से 6 कम करेंगे, तो 12, और इसमें से अगर 6 कम करेंगे, तो यह हो गया आपका 18, अब देखिए, यहाँ पे condition given है, कि हमारी I.U. का कितनी है, 12 बर्ष है, और देख लो, हमारे दोनों की जो एज है, उसका difference क्या है, 6 years है, 18 and 12 के जो difference है, वो भी 6 years है, अब आप इसे equation से करना चाहाँ, equation से कर ले, equation से भी बता देता हूँ, मैंने यह सारी चीज़े आपको पहले कराई वी है, मान लो, मेरी I.U. है X, तो मेरे ब बड़े भाई की I.U. कितनी होगी, X plus 6, त्यानि की 12 plus 6, 18 साल, समझ गए आप, चलिए, चलते हम अपने next question पे, जल्दी से करेंगे, हमारी class में हम आपका बिल्कुल भी time waste नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि आप एक subject को finish करें, next subject की आप पढ़ाई करें, और आपको recommend करूँ आप daily दो से तीन subject daily पढ़ें, ऐसा नहीं है कि आप daily maths ही पढ़ें, या psychology पढ़ें, daily आप दो तीन subject को mix करके पढ़िए, आपका interest भी बना रहेगा और पढ़ाई भी अच्छी होगी, क्या गेरें second question में, बहुत simple सा question है, if I double dash and then subtract 50, I get 160, कोई number है, अगर मैं उसका double करता हूँ और उसमें से 50 subtract घटाता हूँ, तो मुझे 160 प्राप्त होता है, तो देखें, मैं number को मान लेता हूँ, वो है x, इसका मैंने double कर दिया, इसमें से minus कर दिया, मैंने 50, तो मुझे कितना मिलता है, 160, देखें, यह equation आपको बनानी आनी चाहिए, और बहुत जल्दी से बनानी है आ कुछ आपके strong areas होंगे और कुछ weak areas होंगे, paper में आपको उनको भी time देना है, 180 questions आपको attempt करने है, तो जल्दी से इस तरह की equation बनानी आपको आनी चाहिए, question को एक बार में पढ़के आप समझ जाएं कि यह क्या पूछ रहा है, तो हम से यहाँ पर x की value पूछी है, तो निकाल देते हैं, 2x is equal to, यह minus का 50, इदर जाके plus का 50, यह हो जाएगा आपका 210, x की value आगई 210 बटे 2, यहनी 105, 105, option D will be correct, I think आपने भी यही answer लगाया होगा, चलिए अब हम चलते हैं अपने जल्दी से next question पे, question number 3 पे, बहुत simple सा question है यह भी, क्या पूछने हैं आप से, the average of 2 dozen, 3 dozen and 5 dozen is, 2 दर्जन, 3 दर्जन और 5 दर्जन का आपको average बताना है, औसद बताना है, तो देखे, क्या करेंगे, 2 दर्जन कितना हो गया मतलब, 24, 3 दर्जन हो गया मतलब, 36, 5 दर्जन हो गया मतलब, 60, एक तो तरीका यह है, जो की अधिकतर बच्चे करने वाले हैं, इसको divide कितने से क करेंगे, तीन से divide करेंगे, 24 और 36, यह हो गया, आपका 60, 60 प्रस 60, 120, 120 divided by 3, यानि कि यह कितना आगया आपका, 40, बस यहाँ पर आपको ध्यान रगना है, उपर जितनी numbers हैं, उतने से ही divide करना, अधिकतर मैंने देखा है, जैसे 120 को बच्चे क्या करते हैं, 2 से divide कर देते हैं, 60 अंसर लगा देते, यह गलत हो जाता बच्चों आपका, छोटी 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 चीजे हैं, बेसिक यही होता है, प्रैमरी में यही चेक करने वाले हैं आपका, अब देखें, फोर्थ कोशन, क्या कह रहे हैं, जॉन की जो रनिंग स्पीड है, वो क्या है, 600 मीटर पर मिनट, that equals a rate of dash centimeter per second की आपको इसकी speed निकालनी है, सिंपल सी बात है, यह conversion का question है, आपको इस speed को change करना है centimeter per second में, कैसे करेंगे, 600 मीटर पर मिनट दिया है, अब देखें, एक मिनटर में किते centimeter होते हैं, 100 per minute, per minute का मतलब है, minute को अब आप second में change कर लीजे, एक मिनट में कितने seconds होते हैं, 60, अब देखें, जो भी आपका answer है, जो भी आपकी speed है, वो centimeter per second में आ जाएगी, 0 से आपका, 0 cancel हो गया, 6 से आपका, 6 cancel हो गया, 100 पे, 100 के आपने 10 से multiply कर देनी, क्योंकि यहाँ पे 10 बचा है, तो यह हो गया आपका thousand, यानि कि उसकी speed कितनी आ गई, thousand centimeter per second, तो कौन सा सही हो गया, option C is your correct answer, समझ गए, चलिए, चलते हैं, आज के next question पे, question number 5 पे, जितने भी question आपको कराऊंगा, 20 question आज के रहने वाले हैं, जल्दी से करेंगे, क्या कह रहें कोशन में, square piece of paper has a perimeter of 36 centimeter, एक square piece of paper है, और उसकी जो perimeter है, वो 36 centimeter है, आगे क्या कह रहें, what is the area of a square piece of paper with twice that perimeter, यानि कि उस वरगाकार कागज के टुकडे का छेतरफल क्या होगा, जिसका परिमाप इससे दुगना है, अब देखिए, आपको area निकालने के लिए क्या चीज़ चाहिए, आपको चाहिए side की ज़रुत, यानि उसकी एक भुजा कितनी है, ये आपको पता हो, तब आप उसका area असानी से निकाल लेंगे, इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने एक condition add कर दी है, कि इसका perimeter दुगना करना ह हैं आपको, तो दुगना कितना हो जाएगा 36 का double, ये हो गया आपका 72, यानि कि कोई एक figure है, उसका perimeter 72 है, तो उसकी एक side कितनी होगी, आपको पता है, square की चारो side बराबर होती है, और उसका perimeter कितना है, 72, 72 को अगर हम 4 से divide करते हैं, तो ये आगया आपका 18, यानि इसकी एक side 18 cm की है, अब इसका area क्या होगा, square का area होता है side into side, यानि कि भुजा गुणा, भुजा, 18 की 18 से multiply कर दो, ये आगया आपका 324 cm square, तो option D यहाँ पे सही हो जाएगा, समझ गए आप, बिल्कुल basic question है, आगे आपके अलग-अलग concept के question लेने वाला हूँ, देखे 6th question, बहुत ही प् ये आपको एक expression दिया है, लंबा सा, आपको इसकी once digit बतानी है, जो इसका इकाई का अंक होगा, वो आपको बताना है, अब बच्चे क्या करेंगे, 9,8s आ, 72, 2 आ गया, 2,7s आ, 14, 4 आ गया, 4,6s आ, 24, 4 आ गया, तो इस तरह से solve करने वाले हैं, है न, देखे, अब थोड़ा सा दिमाग लगावा, पिल्कुल जरासी सी बाते हैं आपे, 5,4s आ कितना होता है, 20, अब ये 20 आगे न, यानि हमारे एक नंबर एक ऐसी आ गई, जहां पर 0 आ रहा है, यूनिट प्लेस पे, अब आप जितनी मर्जी multiply कर लो, 0 की, वो 0 ही हो जाना है, तो option A यहां पे सही हो ज आप से 7th question में, the least common multiple of 10 and 24, least common multiple, यानि कि हम बात कर रहे हैं आपे, LCM की, plus, plus कह दिया है इन्होंने आपे, the greatest common factor of 10 and 24 equals, यानि LCM plus HCF, आपको बताना है किसका, 10 and 24 का, 10 and 24 का, सबसे पहले तो आप LCM निकाल लो, तो LCM निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, सबसे simple तरीका है, 10 and 24 में बड़ी नमबर कौन सी है, 24, अब 24 का आप multiply करो, 24 का 48, 48 के बाद 72, 72 के बाद 96, 96 के बाद 120, 120 ही एक ऐसी नमबर है, जो 24 के table में भी आएगी, 10 में भी आएगी, देखे, LCM का मतलब होता है, lowest common multiple, यानि पिल लिखते जाहिए, 10, 20, 30, 40, ठीक है, यह लगबग 120, 130, ऐसे चलेगा, 24 के लिखिए, 24 के होंगे, 24, 48, 72, ठीक है, 96, 120, 120 ही एक ऐसी नमबर है, जो दोनों में common है, और lowest भी है, यानि सबसे पहले आईए, तो LCM कितना हो गया, 120, अब हम बात करते है, HCF की, HCF का मतलब होता highest common factor, यानि कि अब देखे, 10 and 24, इन दोनों ही नमबर को कौन सी ऐसी संख्याएं हैं, जो डिवाइड कर देंगी, highest common factor, तो देखे, 10 आपका डिवाइड हो जाएगा, 1 से हो जाएगा, 2 से हो जाएगा, 5 से हो जाएगा, 10 से हो जाएगा, 24 किस किस से हो जाएगा, 24 आपका 1 से ह हो जाएगा, 2 से हो जाएगा, 3 से भी हो जाएगा, 4 से भी हो जाएगा, और भी बहुत सारी नंबर है, तो HCF का मतलब होता है, highest common factor, यानि की कौन सा सबसे बड़ा factor है, जो की common होगा, तो देखे, इन दोनों के बीच में जो सबसे बड़ा factor होगा, वो आपका 2 ही रहने वाला है 24 का जो next factor होगा, वो क्या होगा, वो होगा 6, 6 के बाद क्या होगा, 8, 8 के बाद क्या होगा, आपका 12, तो common क्या बणा इनके बीच में, common बणा आपका 2 बना सरफ, तो यही आपका highest common factor है, 1 भी बना, तो इन दोनों में highest कौन सा 2 है, तो HCF होगा है इसका 2, इन दोनों का plus पू आपको यह सारी चीज मैंने बच्चो आपको मैंने पुरानी क्लासेज जो है न बहुत अच्छे से करा हैं इसमें ठीके ची चलिए एर्थ कोशन पर आते हैं तो एर्थ कोशन आप से पूछते हैं कोई फुटबॉल टीम है और उसने अपने पहले चार मैचों में 31 पॉइंट पॉइंट उसने लिये हैं और आगे क्या करें हैं and an average of 30 points per game in its first 5 games यानि उसने एक मैच और खेला और उसके बाद जो उसका average हो गया average point उसके कितने हुए 30 points per game हो गई हैं तो आपको बताना है how many points did the team score in its 5th game देखिए इस तरह के question बहुत पूछे जाते हैं competitive exam में SSC में भी और अधिकतर आपके जो teaching के exam होते हैं उसमें भी पूछे जाते हैं तो देखिए पहले चार matchों में उसका average क्या रहा है 31 का रहा है और उसके बाद जब उसने 5 match खेल लिये तो उसका average कितना हो गया है वो 30 के हिसाब से हो गया है तो अब इसकी multiply कर लिजे 5-3 जा 150 और 4 की 31 से multiply करेंगे तो 124 तो पहले चार matchों में अगर हम देखें तो total जो point थे 124 थे और जो 5 matchों में 150 हो गए तो एक next match add हुआ तो वो 5th match है 5th match में जो अपकरना difference है वो निकाल लिजे यह आगया आपका 26 का यानि की उसने 5th match में 26 points score किये हैं तो कौन सा सही होगा option A will be correct समझ गया आप आप निकाल के भी देख सकते हैं 124 में आप 26 जोड़ी है कितना हो गया 150 आप total इसके match कितने हो गया वो 5 हो गया तो average कितना आगया 30 आगया ना तो कौन सा सही है हमारा option A is your correct answer समझ गया shortcut भी बता सकता हूँ इसका लेकि shortcut में बताना नहीं चाहता क्योंकि simple question है आपको ज़्यादा time नहीं लगेगा इनको करने में ठीक है जी चलिए 9th question पर आते हैं बढ़िया question है क्या गहरे है of the following numbers which is closer to 12.98 12.98 के सबसे निकट कौन सी संख्या है ये आपको बताना है option बे से तो देखे 12.98 क्या 12.0 है 00 12.90 है 12.95 है या फिर 13.00 है तो आप ये देख लीजे कि इनके बीच में difference कितना है इन दोनों के बीच में difference कितना है यहाँ पर अगर हम देखे यहाँ पर है 0.98 का यहाँ पर अगर हम देखते है 0.08 का difference है यहाँ पर कितने का है 0.03 का difference है और यहाँ पर कितना है 0.02 का difference सबसे निकट कौन सा हुआ गई सबसे निकट आपका यही हुआ ना option D यानि कि यह जो number है सबसे closest किसके है option D के 13.00 के समझ गए आप चलिए चलते हैं अपने next question पे question number 10 पे आ गए हम बड़ी हा question है आप इसे खुद solve कीजिए और जल्दी से इसका answer comment box में बता दीजिए 3 divided by 1 by 6 6 is equal to 9 divided by dash क्या आएगा यहाँ पे बिल्कुल simple तरीका है इसको solve करने का 3 divide के जगे हो जाएगा आपका multiply 1 by 6 का हम reciprocal कर देते हैं यानि उल्टा कर देते हैं 6 बटे एक हो जाएगा तो 6 upon 1 is equal to 9 divided by divided यहाँ पे लिख दिया हमने इसको मैं मान लेता हूँ यहाँ पे हमारा x होगा हमी नहीं पता क्या आने वाला है और यह जो divide है इसको भी मैं change कर लेता हूँ divide के जगे हम कर देते हैं यहाँ पे multiply और x का क्या हो जाएगा जैसा कि हमने यहाँ पे किया यह हो जाएगा आपका 1 upon x ठीक है जी हमें इस x की value ही तो निकालनी है तो देखिए 6 3 जा होता है आपका 18 यह आपका cancel हो जाएगा पूरा दर 2 पे तो x की value क्या जाएगी आपकी 1 upon 2 कौन सा सही होगा यहाँ आपको option में बिलकुल option c will be correct समझ गए आप चलिए बढ़ते हैं जल्दी से अपने next question पे question number 11 पे बहुत अच्छा question है जो मैं आपसे बच्चो बात कर रहा था Indian place value system की आपके international place value system की यह चीज बच्चो आपको जरूर पढ़के जानी है अब देखिए क्या कह रहे है question में 100 million divided by 10,000 equals यानि जब आप 100 million को 10,000 से विभाजित करते हैं तो क्या आएगा यह आपको बताना है अब देखिए अगर आपको पता है million में कितनी zero होती है तबी तो इसको solve कर पाओगे तो international place value system आपको पता होना चाहिए क्या कह रहे है million तो पहले million लिखना सीखो once, tens, hundred ठीक है जी हो गया thousand, ten thousand, hundred thousand उसके बाद million one million, ten million, hundred million one hundred million बोला है नहोंने तो यह हो गया आपका one hundred million अब इसे कितने से divide करना है ten thousand से divide करना है तो ten thousand तो आपको पता है यह simple होता है, कितनी zero आती है इसमें 4 zero आती है अब यह 4 zeros को यहाँ पर cut कर दीजे कितनी zero बच गई है आपके पास one, two, three, four कितनी number बची है आपके पास यह बची है आपके पास ten thousand कौन सा दिया है आपको option D given है तो option D यहाँ पर सही हो जाएगा बच्चो दुबारा कहा रहा हूँ यह सारी चीजें रठके चले जाना एक zero के चक्कर में आपका एक number कट सकता है और इस बार एक एक number बहुत importance रखता है आपके लिए क्यों? क्योंकि 180 marks का paper है और जो expected cut off है बच्चों जो उमीद लगा रहे हैं लोग वो 160 प्लस रहने वाली है क्योंकि competition level बहुत आई है और paper का जो pattern है बहुत easy कर दिया है अब देखे अब 12th question पर आते हैं क्या कह रहे हैं आप से the greatest common factor of 2013 and dash is 11 यानि कि कोई दो number है और उनका हमें HCF दिया है वो है आपका 11 HCF मैंने अभी आपको बताया था HCF को आप greatest common factor कह लिजे एक ही बात है दो number है एक ये और ये हमें पता नहीं हम मान लेते हैं ये है x इन दोनों का जो HCF है वो है आपका 11 यानि HCF की अगर हम बात करें तो जो दोनो number है ना वो 11 से divide हो जाएंगी आप यहाँ पे चेक करो ये जो number आपको 4 option दिये है कौन सी ऐसी number है जो आपकी 11 से divide हो जाएगी तो अगर आपको 11 का divisibility rule पता है तबी तो कर पाओगे तो 11 का divisibility rule मैं आपको बता देता हूँ देखे कोई भी number दी है आपको आप उसकी alternative digit की numbers को प्लस कर लीजे कैसे मान लीजे यहाँ पर आपको दिया है 5,4,3,2,1 ठीक है यह एक number है तो यह वाली number यह वाली number यानि कि जो even places पे number है और जो odd places पे number है उनको add करके minus कर लीजे अगर वो 11 से divide हो रहा है तो वो number 11 से divide हो जाएगी देखे हम कैसे check करेंगे आपे 3 और 2 को plus कीजे यह हो गए आपका 4 और यह हाँ पर क्या बचरा है 2,4 में से 2 गया यह आया आपका 2 क्या 2 11 से divide होगा नहीं होगा तो इसका मतलब यह तो यह वाली number हो ही नहीं सकती 3,70 को check कीजे 3 and 0 3 आया 3 में से 7 को minus करते है 4 आता है तो यह भी नहीं हो सकती अब इसको check कीजे 8 and 4 यह हो गए आपका 12 12 में से 1 को minus कीजे यह आया आपका 11 11 11 से divide हो जाएगा इसका मतलब यह एक ऐसी number है जो हमारी यह वाली second number बन सकती है क्यों क्योंकि यह 11 से divide हो जाएगी next देखिए 6 and 2 यह हो गया आपका 8 इन दोनों को plus किया यह रह गया आपका 4 8 में से 4 गया यह आगया आपका 4 क्या 4 11 से divide हो जाएगा नहीं होगा इसका मतलब एक ही number बनी हमारी वो है आपकी 418 तो यहां पर यह वाली number आनी चाहिए थी इन दोनों को जो HCF है वो 11 है तो कौन सा सही हो गया option C is your correct answer समझ गए बच्चो चलिए जी आगे बढ़ते हैं बिलकुल भी आपका time waste नहीं करना चाहते हैं और एक चीज और जो भी बच्चे हमारे चैनल पर new है प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो और आप हमसे WhatsApp के माध्यम से भी जुड सकते हैं कोई भी query है आप हमसे जरूर जुड़ी है क्योंकि बहुत सारी चीज़े हम share करते रहते हैं यह हमारा WhatsApp number है आप simply हमें अपना नाम लिखके इस number पर WhatsApp कर दीजे अगर आप PRT की तयारी कर रहे हैं तो ठीक है जी चलिए आगे बढ़ते हैं So बच्चो 13 question आपसे पूछ रहे हैं For a 7 digit number कोई एक 7 digit की संक्या है The highest place value as per the international number system is Hindi में पढ़ देते हैं आपके लिए साथ अंकों की संक्या के लिए अंतराष्टे संक्या प्रणाली के अनुसार उच्टम इस्थान मान कौन सा होगा आपको बताना है तो option आपके हैं 100,000, 1000, 10,000, 100,000 तो देखो बच्चो जैसा मैंने अभी आपसे बात की थी International Place Value Chart आप देख लीजे कैसे आप चलता है 1, 10, 100,000 10,000, 100,000 तो इन्होंने पूचा है साथ अंकों की कोई संक्या है तो साथ अंकों की संक्या के लिए कहां पर आएंगे हम million पर आएंगे तो इसका उच्टम इस्थान कौन सा हुआ जो highest place value हुई वो कौन सी हुई वो हुई आपकी million समझ गए आप चलिए तो जल्दी से अब हम चलते हैं अपने next question पे question number 14 पे 14 में क्या पूच रहे हैं आप से the number 6 million 3,000 is written as बढ़िया question है 6 million 3,000 को आप कैसे लिखेंगे तो देखें जैसा अभी मैंने आपको international place value system बताया इसी से समझ लेते हैं 6 million 3,000 तो 6 million यहाँ पर आएगा ठीक है 3,000 3,000 3,000 कहीं यहाँ पर आएगा ठीक है पहले 3,000 लिख देते हैं बाकी जगग आप 0 फिल कर देते हैं तो कितने digit की number है यह total आपकी यह total आपकी 7 digit की number है तो कौन सा सही होगा option D will be your correct answer यह चोटी चोटी चीज़े हैं बच्चो जिसमें अधिकतर बच्चे गलती कर देते हैं और अपने number खो देते हैं 15 question पर आते हैं यह question बच्चो बहुत सारी चीज़े आपको सिखा कर जाएगा इसमें मैं आपको एक chart दिखाऊँगा उसको आप screenshot लेके जरूर रखना और जहां पर भी आप अपने notes बना रहे हो वहाँ पर यह सारी चीज़े लिख लेना क्या कह रहे हैं आपसे 1800 milligram is equal to dash gram अब सभी बच्चो को क्या याद रहता है एक kilogram में कितने gram होते हैं 1000 gram पेपर में इतना असान थोड़ी पूछने वाले हैं आपसे पेपर में तो आपसे पूछेंगे इस तरह की numbers अब इसके लिए आप इस chart को देखे हम mass की बात कर रहे हैं हम weight की बात कर रहे हैं तो आपसे पूछा है एक kilogram का नहीं पूछा आपसे पूछा है gram और milligram के बीच में relation क्या होगा तो उसके बीच में होता है 1 gram is equal to 1000 milligram यानि जो gram है वो बड़ी unit है milligram छोटी unit है एक चीज और जब भी हम बड़ी unit में answer निकालते हैं तो हम divide करते हैं और अगर हम से छोटी unit में पूछा है तो multiply करते हैं अब देखे हम से यहाँ पर बड़ी unit में पूछा है तो 1800 को divide कर दीजे कितने से 1000 से divide कर दीजे क्या हैगा आपका 1.8 so option A will be your correct answer समझ गए बच्चों आप और आप इस chart का screenshot ले लेना दुबारा कह रहा हूँ आपसे ठीके जी चलिए next question पर आते हम क्या कह रहें question में देखे बड़िया question है क्योंकि conversion के question पूछे जाते हैं बच्चों अब ये question में क्या पूछ रहे हैं आपसे अब बाज cycle has a speed of 6 meter per second एक बाज cycle की speed कितनी है 6 meter per second है what is its speed in kilometer per hour इसकी जो speed है वो kilometer per hour में क्या होगी ये आपको बतानया है तो बच्चों हमें cycle की speed meter per second में दिये है देखे मैं इसको यहाँ पर लिग देता हूँ 6 meter per second ये हमको given है हमसे इन्होंने पूछा है kilometer per hour में kilometer per hour में यानि कि अब यहाँ पर ध्यान दीजे हमें इस meter को किस में बदलना होगा kilometer में और meter को kilometer में कैसे बदलते हैं जब हम उसे divide कर दे कितने से 1000 से तो कि 1 kilometer में 1000 में होते हैं ये मैंने इसके upon में लिख लिया है आगे मैं आपको बताऊंगा क्यों लिखा मैंने ये second को हमें बदलना है hour में यानि घंटे में तो पहले second को हम किस में बदलेंगे, minute में बदलेंगे, तो इसको हम 60 से divide करेंगे, तो ये 60 कहाँ चला जाएगा, उपर चला जाएगा, भाई देखे, अगर मैं इसके upon में 60 लिखता हूँ, तो ये उपर ही जाने वाला है, तो 60 यहाँ पर आ गया, ये मैंने हाँ पर लिख दिय ये minute में आ गया, अब minute को अगर हमें बदलना है, घंटे में, तो एक साथ यहाँ पर और आ जाएगा, ठीक है जी, अब आप इसको simplify कीजे, सरफ इतने को simplify कीजे, मैं आपको यहाँ से एक rule निकाल के बताता हूँ, एक 0 से एक 0 कट गई, एक 0 से यहाँ पर एक 0 कट गई, ये बना आपका 36 बटे 10, 36 बटे 10, यानि कि इसे मैं लिख सकता हूँ, 18 बटे 5, जब भी आपको meter per second से, kilometer per hour में change करना है, तो किस से करेंगे हम multiply, 18 बटे 5 से, और अगर इसका उल्टा है, kilometer per hour से अगर आपको meter per second में बदलना है, तो हो जाएगा 5 बटे 18, ठीक है, इस चीज को या 6 meter per second दिया है 6 meter per second हमें किसे में change करना है किलो meter per hour में change करना है तो हम इसे कितने से multiply करेंगे 18 बटे 5 से ठीक है यह मैंने चीज अभी आपको निकाल के बताईए कर दो इसको simplify तो बच्चो जब आप इसे simplify करेंगे यह आएगा आपका 21.6 kilometer per hour option A यहाँ पर सही हो जाएगा next question पर चलते है question number 17 पर अब देखे क्या कहरें आपसे convert 9 kilometer 2 millimeter आपको 9 kilometer को किस में change करना है millimeter में change करना है तो देखे बहुत simple है बिल्कुल simple अगर अभी जो मैंने आपको table दिखाई थी उससे करना है तो वहाँ से कर लो बाकी आपके लिए बहुत simple तरीका बताता हूँ एक kilometer में कितने meter होते है एक हजार meter होते है तो यह आगया आपका meter में अब इस meter को किस में change कर दो meter को change कर दो अब centimeter में ठीक है तो यह ओगया आपका centimeter में यहाँ तक 9 into 1000 into 100 अब centimeter में 1 cm में कितने mm होते हैं 10 mm होते हैं तो ये पूरा expression आगया आपका mm में अब देख लो कितनी 0 बन रही है आपे 1, 2, 3, 4, 5, 6 9 के आगे 6 0 बनेंगी तो कहां पर है भई 6 0 1, 2, 3, 4, 5 भई यहां तो 5 ही है यहां पर 6 बन रही है तो option भी सही होगा है ना कितना सिंपल बच्चो यही है basic maths ठीक है जी चलो आगे चलते हैं आपको question number 18 पे लेके अब ये कैसा question है ये question है आपका बच्चो board mass rule का आपको board mass rule आना चाहिए कि पहले bracket फिर off फिर division फिर multiply फिर addition subtraction जो भी पहले आ जाए ठीक है अब देखे इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले सबसे पहले तो आप इसको solve कीजे 8 बटे 2 को यहां से कितना आएगा यहां से आएगा आपका 4 प्लस अभी 5 इंटू 4 है इसको भी solve कीजे 5 इंटू 4 कितना होगा आपका 20 माइनस का 27 अब जो भी पहले करना है वो पहले कर लो 20 प्लस 4 यह होगे आपका 24 24 माइनस 27 यह आएगा आपका माइनस 3 so option C will be your correct answer समझ गए बच्चो आप यह board mass rule के questions भी आप practice करके जरूर जाएए आज की वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ आपको basic math करा रहा हूँ ठीक है जी चलिए 19 question पर आते है क्या कहरे है बच्चो आपसे question में what is the sum of first 70 natural numbers पर्थम 70 जो आपकी natural numbers होती है प्राकरतिक संख्याएं होती है उनका total क्या होगा योग क्या होगा यह आपको बताना है तो देखे इसके लिए एक formula होता है वो क्या होता है n n plus 1 divided by 2 जब भी आपको first natural numbers आपसे 100 बोल दे तो n की जगा 100 हो जाएगा आपसे 50 कह दे 50 आजाएगा 70 बोला है तो 70 रग दो 70 70 plus 1 यह कितना होगा आपका 71 divided by 2 अब 70 को 2 से divide कर दीजे यह आगा आपका 35 35 कि आप 71 से multiply कर दीजे इतना है का आपका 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 2485 क्या है का आपका 2485 so option D will be correct answer अब question को थोड़ा सा change करता हूँ बच्चों यहाँ पे अब अगर मानलो यह natural number की जगा आपसे कह देता whole number first 70 whole numbers तो natural number कहां से शुरू होती है 1 से शुरू होती है whole number कहां से शुरू होती है वो 0 से शुरू होती है तो 0 की तो कोई value नहीं रहती तो इसमें जो हम numbers लेते न अगर वो whole number कहता तो हम 69 ही लेते तो कि 0 की आपकी कोई value नहीं होती तो हम सर्फ 69 तक का total करते समझ गए आप? चलिए आगे के question में इसी का एक advanced version लेते है question number 20 क्या कह रहे हैं आपसे? what is the sum of first 70 even numbers? even numbers यानि की आपकी समसंख्याएं पर्थम सतर समसंख्याओं का योग क्या होगा ये आपको बताना है पहली समसंख्या कौन सी होती है? वो होती है आपकी 2 उसके बाद 4 वो होगी आपकी 140 होगी या नहीं होगी? अब आपको क्या बताना है? इनका total बताना है तो total बताने के लिए simple formula बताता हूँ आपको formula होता है आपका n बटे 2 bracket में a plus l a plus क्या है? a का मतलब होता है जो आपकी first number होती है l का मतलब जो आपकी last number होती है तो रग दो इसके अनुसार n कितना है आपका? 70 upon me 2 a कितना है आपका? 2 होगा यहाँ पे तो की first even number कौन सी है आपकी? 2 last जो आपकी even number है 70 में वो है आपकी 140 ठीक है जी? 140 plus 2 यह कितना होगी आपका? 142 इसको यहाँ पे divide कर दीजे यह होगया आपका 35 35 into 142 निकाल दीजे कितना आएगा? यह आगया बच्चो आपका 4970 so option A will be your correct answer ठीक है जी? तो बच्चो यह थे आज के total 20 MCQs question simple basic math जिसे आप कह सकते हैं सारे question आपके relevant हैं primary से मिलते जुलते ठीक है जी? तो इस तरह के question की practice कीजे और out of 20 आपका क्या score है मैं comment box में जरूर बताइए thank you so much guys